Hi friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज मैं बात करने वाला हूं recession के बारे में। सो, recession को लेकर काफ़ी सारी न्यूज़ हैं सुर्खियों में कि विवेक भाई recession आएगा क्या, recession aaya तो kya hoga, आ, कहीं आ, ये मार्केट बिल्कुल आ, ज़मीन में तो नहीं घुस जाएगी, यहाँ से रिकवरी होगी या नहीं होगी, तो इसका क्या इम्पैक्ट होगा। तो यहाँ पर हमें टू सेपरेट वीडियोस बनाने की जरूरत है। नंबर वन कि recession आएगा क्या, दूसरा अगर recession aaya तो उसका इंडियन इकोनॉमी पर और इंडियन कंपनीज पर क्या फर्क पड़ेगा। इन दो चीजों को हमें यहाँ पर ध्यान में रखने की जरूरत है। सो, सबसे पहले अगर हम बात करें कि recession आएगा क्या, तो ये video अभी हम आज के video में इस टॉपिक को कवर नहीं करेंगे। ये टॉपिक का हम टुमारो कवर करेंगे, कल कवर करेंगे। आज ही बात करते हैं कि अगर recession aaya तो क्या होगा, क्योंकि अगर आ गया तो क्या होगा ये चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले recession होता क्या है। recession का मतलब है कि जीडीपी का नेगेटिव में हो जाना। जो अभी जीडीपी ग्रो करती है उसका नेगेटिव होना मींस जीडीपी यहाँ पर कम हो जाना। तो इस चीज को recession कहते हैं और जीडीपी ग्रोथ को हम एप्रिसिएशन कहते हैं। एक तरीके से जीडीपी में एप्रिसिएशन हुआ और जीडीपी कम हो गई तो recession हुआ। यहाँ पर आज की डेट में जो recession के मेन रीजंस हैं वो रीजंस क्या हैं। मेन रीजन में आता है यहाँ पर स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन उस चीज को कहते हैं कि जब इन्फ्लेशन एक बहुत लंबे टाइम तक लगातार मार्केट में मींस इकोनॉमी में रुक जाए, कि आ, जो हाई इन्फ्लेशन रेट्स हैं, से for example more than 7%, 6%, 8%, 9%, 12%, अगर इस तरह के इन्फ्लेशन हर साल 3-4 साल तक यहाँ पर बने रहें और आ, जो प्राइसिंग, जो परचेजिंग पावर है कंज्यूमर की वो कम हो जाए, क्योंकि करेंसी की यहां पर जो वैल्यू है वो कम हो जाएगी। से फॉर एग्जांपल कि अगर आज की डेट में आलू मींस पोटैटो अगर 15-20 रुपी पर केजी आता है, जिसका रेट मुझे एक्चुअल में नहीं पता कि एग्जैक्टली आज की डेट में क्या रेट है, तो अगर 20 रुपीज पर केजी आता है तो वो 40 का हो जाए, 50 का हो जाए, 60 का हो जाए और वो उसी रेट पर रुक जाए, वो वापस से नीचे ना आए, तो इस चीज को यहां पर स्टैगफ्लेशन कहते हैं। और यही इसका एक मेन रीजन बता, बताया जा रहा है। तो इसका रीजन जो ये बताया जा रहा है स्टैगफ्लेशन का, आ, उसके पीछे क्या रीजन है कि ये महंगाई यहां पर इस तरह से बढ़ी रह सकती है, इसके पीछे के रीजन है यूक्रेन रशिया वॉर, ये मेन रीजन है, क्योंकि यूक्रेन एंड रशिया ये मिनरल से भरे हुए हैं, गैस की सप्लाई यहां पर रशिया करती है, रशिया कंट्री करती है पूरे यूरोप को, और जो आयरन और है, मेटल से रिलेटेड चीजें हैं, उसका यूक्रेन बहुत बड़ा सप्लायर है। तो यहां पर दोनों ही कंट्रीज से सप्लाई डिसरप्ट हुई है, जिसकी वजह से इनकी कीमतें महंगी हो गई हैं। और ऐसी बातें की जा रही हैं कि ये कीमतें महंगी जो हुई हैं ये शायद बहुत लंबे टाइम तक यहां पर रहेंगी, सस्टेन करेंगी। अब मैं ये कहता हूं कि ये सब बातें सच हैं, मैं ये मान लेता हूं कि सारी बातें सही हैं। वैसे ये सारी बातें सही कितनी है वो कल की video में कवर करेंगे कि recession आएगा या नहीं आएगा, लेकिन ये मानकर चलते हैं कि आ गया तो क्या। अब इंडिया में कौन सी कंपनीज के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा। सबसे पहले एफएमसीजी की बात करते हैं। एफएमसीजी पर इस चीज का क्या इंपैक्ट आएगा? क्या इंडिया की एफएमसीजी कंपनीज बाहर की कंट्री में एक्सपोर्ट करती हैं? नो, सारा का सारा यहीं प्रोड्यूस करती हैं और यहीं पर उसका कंजम्पशन है। तो एफएमसीजी में किस तरह के प्रोडक्ट्स आते हैं जो हमारे बाथरूम में होते हैं, किचन में होते हैं, टॉयलेट में होते हैं, आ, या फिर रोजमर्रा की जिंदगी में होते हैं, जो आ, हमारी मॉइस्चराइजिंग क्रीम होती है, हेयर ऑयल होते हैं, इस तरह की चीजें, खाने पीने की चीजें। ठीक है, तो क्या हमें लगता है कि जिस शैम्पू से आज हम हेड वॉश कर रहे हैं, अगर कीमतें उसकी थोड़ी सी बढ़ गई तो कल को उस शैम्पू से हम हेड वॉश नहीं करेंगे? क्या ऐसा कुछ है? नहीं, ऐसा नहीं है कि जो हम आज की डेट में मॉइस्चराइजिंग क्रीम यूज कर रहे हैं, क्या हम उससे नीचे घटिया वाली क्रीम पर चले जाएंगे? ऐसा भी नहीं है। और किचन में अगर हम आज की डेट में ताजमहल टी यूज करते हैं या ब्रुक बॉन्ड रेड लेबल यूज करते हैं, तो क्या हम नीचे उससे जैसे टाटा की ताजा चाय आती है, शायद वो थोड़ी सी सस्ती है, जो पहले एडवर्टीजमेंट में सुनने को मिला था, आज की डेट में मुझे प्राइसेस नहीं पता इन सब चीजों के, तो क्या हम उनको यूज करना शुरू कर देंगे? अगर हम यहां पर डव से सनसिल्क की तरफ नहीं जाएंगे या क्लिनिक का प्लस पे नहीं जाएंगे और सेम चीज हम सोप की बात करते हैं, कॉफी की बात करते हैं, या फिर हम चाय की बात करते हैं, या फिर हम किसी भी और चीज की बात करते हैं, खाने पीने की बात करते हैं, तो क्या हम नीचे वाली कैटेगरी को यूज करना शुरू करेंगे? मेरा कहना है नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है। उसका क्या रीजन है? उसका रीजन है कि एक बार हमें जिस चीज की हैबिट पड़ जाए वहां पर उससे नीचे वो चीज खाई नहीं जाती। एक बार हमें अच्छा बासमती राइस खाने की हैबिट पड़ जाए हंड्रेड रुपी पर केजी या टू हंड्रेड या थ्री हंड्रेड या फोर हंड्रेड रुपी पर केजी का, तो उसके बाद में फोर्टी फिफ्टी रुपी पर केजी वाला राइस खाया नहीं जाता, क्योंकि वो हार्ड लगता है, वो सॉफ्ट नहीं लगता, उसका साइज भी थोड़ा सा छोटा होता है कहीं ना कहीं। तो इन चीजों का फर्क पड़ता है और ये सेम चीज फिर मेंटेन रहती है। तो यहां पर एफएमसीजी पर मेरे हिसाब से कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। एक और रीजन है, इन एफएमसीजी कंपनीज के पास प्राइसिंग पावर है। अब जब प्राइसिंग पावर है तो ये आ, अगर इनकी रॉ मटेरियल की कॉस्टिंग बढ़ती है तो ये अपने प्रोडक्ट की प्राइसेस को बढ़ा पाते हैं और इनकी डिमांड पर एज सच कोई फर्क नहीं पड़ता। से फॉर एग्जांपल कोलगेट, कोलगेट का आ, पहले टूथपेस्ट कितने का आता था आपसे ट्वेंटी इयर्स पहले, फिफ्टीन इयर्स पहले, टेन इयर्स पहले, और अभी कितने का आता है? शायद 90% लोग जो टूथपेस्ट करते हैं अपने बाथरूम में जो रखा हुआ है उसका प्राइस 90% लोगों को पता नहीं है कि वो कितने का आता है। This is called the pricing power, कि कितने का भी है वो खरीदना है, वो उसी से <laughs> हमने टूथपेस्ट करना है। तो इस ये एक तरीका है चीजों को समझने का। दूसरी बात करते हैं यहाँ पर गाड़ियों की, ऑटोमोबाइल की। क्या ऑटोमोबाइल पर फर्क पड़ेगा? यस, ऑफ कोर्स ऑटोमोबाइल पर यहां पर फर्क पड़ेगा। क्यों फर्क पड़ेगा कि अगर ऑटो मीन्स एक गाड़ी, जैसे फॉर एग्जांपल आई ट्वेंटी की बात करते हैं, अगर वो टेन लाख की आज की डेट में आती है और प्राइसेस बढ़ने की वजह से वो थर्टीन लाख की हो जाए, तो शायद इस डिसीजन को पोस्टपोन किया जा सकता है कि एक काम करते हैं, अभी नहीं लेते, थोड़े से प्राइसेस ज्यादा बढ़ गए हैं, अभी हम ओला उबर जो टैक्सीज हैं उनसे काम चलाएंगे and we will buy after two years और वन ईयर और थ्री इयर्स, जब भी प्राइसेस थोड़े से ठीक हो जाएंगे, हमारी सैलरी थोड़ी सी बढ़ जाएगी। तो जो ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको हम थोड़ा सा पोस्टपोन कर सकते हैं वो पोस्टपोन होंगे, लेकिन रोजमर्रा की चीजें पोस्टपोन होगी क्या? नहीं होगी। अब अगर हम ऑटोमोबाइल की भी बात करें तो ऑटोमोबाइल में जब भी इस तरह की बातें होती हैं उस टाइम पर कारों की डिमांड थोड़ी सी कम हो जाती है, लेकिन टू व्हीलर्स की डिमांड यहां पर बढ़ जाती है, क्योंकि जो इंसान एंट्री लेवल कार खरीदने की सोच रहा था वो शायद अपनी टू व्हीलर को यहां पर न्यू रिप्लेस करने में ज्यादा इंटरेस्ट रखता है कि ठीक है यार अभी फाइव लाख की कार नहीं लेते जो बिल्कुल एंट्री लेवल की है, अभी एक काम करते हैं वन लाख की यहां पर बाइक ले लेते हैं और उसी से काम चलाते हैं। इतनी महंगी यहां पर कार रखने का कोई मतलब नहीं है। और ऐसे में पेट्रोल के प्राइसेस भी क्योंकि बढ़ जाते हैं जब इन्फ्लेशन की बात आती है तो वो भी एक इंपैक्ट डालता है यहाँ पर। उसका इंपैक्ट क्या आता है कि कार इतना महंगा मीन्स इतना फ्यूल कौन यहाँ पर यूज करेगा, कंज्यूम करेगा, हम बाइक करें, बाइक यूज करेंगे, बाइक चलाएंगे तो यहाँ पर हमारा जो एवरेज है वो अच्छा आएगा। ये कॉमन सी बातें हैं। थर्ड हम एक और बात करते हैं आईटी कंपनीज की। क्या आईटी कंपनीज के ऊपर इसका इंपैक्ट पड़ेगा? यस ऑफ कोर्स पड़ेगा। क्यों? क्योंकि recession अगर यूएस में आता है और इंडियन आईटी कंपनीज की ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के आसपास की रेवेन्यू बाहर की कंट्रीज से आती है और, और मे बी कुछ कंपनीज की तो इससे भी ज्यादा आती है बाहर की कंट्रीज से। अगर वहां पर ग्रोथ कम होगी तो आईटी कंपनीज के ऊपर फर्क पड़ने वाला है। लेकिन अब बात करते हैं कि विवेक भाई फर्क कितना पड़ेगा, ये बात कोई नहीं पूछता एक्चुअल में, ये मैं अपनी तरफ से आपको बता रहा हूं कि फर्क कितना पड़ेगा। अगर सपोज वहां की ग्रोथ में ट्वेंटी परसेंट का फर्क पड़ा, ट्वेंटी परसेंट जो नया, जो नया बिजनेस आना था शायद वो अब मैं कहता हूं सारा ही आना बंद हो गया, तो भी क्या ये कंपनी जीरो हो जाएंगी? ऑफकोर्स नहीं होंगी। तो जो फिफ्टी परसेंट की गिरावट, थर्टी परसेंट से फिफ्टी परसेंट के बीच की गिरावट जो आईटी कंपनीज में हम देख चुके हैं, आ, क्या ये बिल्कुल जीरो हो जाएंगे? ये जो गिरावट आई है ये आई क्यों है? ये प्रॉफिट बुकिंग होने की वजह से रीजंस क्या बने हैं कि ये आ, जो आईटी कंपनीज के प्राइसेस हैं टॉप पर रुककर इन्होंने कंसोलिडेट नहीं किया बल्कि टूट कर नीचे आ गए। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये recession का डर ही तो है, और क्या है। मैं ये मानकर चलता हूं recession आ गया, जो आज की वीडियो का टॉपिक है, तो भी जितना करेक्शन होना चाहिए आईटी कंपनीज में वो तो ऑलमोस्ट हो चुका है। अब यहां पर क्या होना है कि क्या इससे ज्यादा गिरावट नहीं आएगी आईटी कंपनीज में? देखो जिस लेवल पर हम बात करते हैं उसके बाद five percent, six percent, ten percent का एवरेज रेंज में घूमना आ, उसको और फर्दर गिरावट नहीं कहते हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसे कमेंट देखने में आते हैं कि विवेक भाई आपने बोला था रिलायंस यहां पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना रहा है और ये तो आज one and half percent down चला गया, आपका तो जो एनालिसिस है वो गलत हो गया, वन एंड हाफ परसेंट डाउन चला गया, एनालिसिस गलत हो गया। सेम तरीके से टाटा एलेक्सी, टाटा एलेक्सी विवेक भाई आपने कहा था कि इसके चांसेस हैं ये नीचे की तरफ को यहाँ पर ब्रेकडाउन देगा क्योंकि वैल्यूएशन बहुत ज्यादा हाई है, लेकिन ये तो आज थ्री परसेंट बढ़ गया।
थ्री परसेंट बढ़ गया। मैं बात कर रहा हूं यहां पर थर्टी परसेंट नीचे आने की चार्ट पैटर्न के बेस पर आप थ्री परसेंट पर रुके हुए। यहां पर हमें स्टॉक मार्केट को स्टॉक मार्केट के हिसाब से लेकर चलना है और इस बात को समझना है कि अगर कोई चार्ट पैटर्न बनता है तो वो इमीडिएटली नहीं होता कि साथ के साथ एकदम से फटाफट गिरना शुरू हो जाए, फटाफट चढ़ना शुरू हो जाए। अगर हम किसी एक रास्ते से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो रास्ते में ऐसा नहीं है कि सिक्सटी की स्पीड पर चलना चाहिए तो सिक्सटी पर चलते जाएंगे, चाहे वहां पर ट्रैफिक हो चाहे रेड लाइट हो, ऐसा नहीं होता है। तो यहां पर IT companies में जितनी करेक्शन recession की वजह से आनी चाहिए, मेजोरिटी ऑफ केसेस में उतनी करेक्शन ऑलरेडी आ चुकी है। अब पॉइंट बात करते हैं यहां पर बैंकिंग की कि विवेक भाई बैंकिंग पे क्या फर्क पड़ेगा, क्योंकि जब इन्फ्लेशन बढ़ेगा, स्टेगफ्लेशन आएगा, तो उस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए यहां पर इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पड़ेंगे और जब इंटरेस्ट रेट यहां पर बढ़ेंगे तो उसका इंपैक्ट क्या होगा? उसका इंपैक्ट बहुत सारे लोग कहते हैं कि बैंकिंग कंपनीज का यहां पर बिजनेस कम हो जाएगा, जबकि ऐसा कभी भी कम नहीं होता। उसका रीजन क्या है? देखो, जो लोग लोन नहीं लेते इस चक्कर में कि, कि ईएमआई बढ़ गई है, वो बात समझ में आती है कि उन लोगों ने शायद लोन लेने को थोड़ा सा पोस्टपोन कर दिया हो, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के मिड में होते हैं। से फॉर एग्जांपल, किसी बंदे ने पहले यहां पर आ, आ, एक फ्लैट परचेज करने के लिए सोचा और खुद से ही, क्योंकि सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, खुद से ही उसने पेमेंट करने की स्टार्टिंग कर दी, ट्वेंटी परसेंट पेमेंट खुद से कर दी। उसके बाद इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा बढ़ गए, इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से जो दूसरे एक्सपेंसेस थे वहां शायद पेमेंट करनी पड़ गई और अभी पेमेंट करने के लिए बची हुई बिल्डर को करने के लिए है नहीं। अब इस केस में क्या करेंगे? इस केस में लोन ही तो लेंगे और क्या करेंगे। सपोज बेटी की शादी पक्की कर दी, बेटी की शादी में बोल दिया कि भाई हम आपको ट्वेंटी लाख रुपीस की कार देंगे, लेकिन ट्वेंटी लाख रुपीस की कार के पैसे तो इकट्ठे करके रखे हुए थे, लेकिन वो ट्वेंटी लाख रुपीस की कार ट्वेंटी फाइव लाख की हो गई। अब उस केस में फाइव लाख का क्या करेंगे? तो लोन लेकर ही तो देंगे, ऐसा तो नहीं करेंगे कि भाई बेटा अब कार ट्वेंटी लाख के बदले ट्वेंटी फाइव लाख की हो गई है तो हम कार नहीं दे पाएंगे। तो ऐसा नहीं होता है। जहां बातें एक बार पक्की हो जाती है वहां पक्की हो जाती हैं। ये रिलेशंस हैं, ये लाइफ ऐसे ही चलती है। अब अगर स्कूल की फीस है, स्कूल की फीस अगर बढ़ जाए बच्चों की इन्फ्लेशन की वजह से, तो क्या होगा? जो बाकी खर्चे हैं शायद या तो वहां से कमी की जाएगी या बाकी खर्चों को पूरा करने के लिए यहां पर लोन लिया जाएगा और स्कूल की फीस को कैश में पे किया जाएगा, क्योंकि स्कूल की फीस पे करने के लिए लोन नहीं लिया जाता। जनरली 99% केसेस में स्कूल की फीस पे करने के लिए लोग लोन नहीं लेते हैं, बाकी चीजों के लिए यहां पर लोन लिया जाता है। अब बात आती है इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स की। इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स यहां पर दो तीन तरह के होते हैं। एक छोटे साइज के मींस वन थाउजेंड, टू थाउजेंड, फाइव थाउजेंड के, एक है कि वन लाख का, टू लाख का या फिफ्टी थाउजेंड का या थर्टी थाउजेंड का या ट्वेंटी थाउजेंड का। तो जो big size, big ticket size के यहां पर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर यहां पर इंपैक्ट आएगा, ऑफ कोर्स आएगा कि जो फ्रिज पहले ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का आता था अगर वो बढ़कर थर्टी फाइव थाउजेंड का हो जाए तो शायद पोस्टपोन किया जा सकता है इस चीज को, क्योंकि सैलरी उस हिसाब से नहीं बढ़ी होगी। लेकिन जो प्रोडक्ट्स वन थाउजेंड रुपीज की रेंज में है, से फॉर एग्जांपल जो प्रेस होती है कपड़ों के ऊपर आयरन करना होता है या फिर इस तरह की छोटी मोटी चीजें हैं, क्या उनके लिए भी, या सीलिंग फैन खराब हो जाए या फिर कूलर खराब हो जाए तो क्या इसको रिपेयर नहीं होगा, चेंज नहीं होगा, क्या इसके लिए पैसे नहीं होंगे?
तो छोटे टिकट साइज के लिए हमेशा पैसे हमारे पास होते हैं, बड़े टिकट साइज में यहाँ पर दिक्कतें होती हैं। तो जब भी हम बात करते हैं, अब यहाँ पर मेटल की ओर बात कर लेते हैं। जब इन्फ्लेशन की बात करें तो मेटल का क्या होगा, मेटल के प्राइसेस बढ़ेंगे। अब जिन कंपनीज के पास रॉ मटेरियल अपना है, यानी कि उनकी माइंस अपनी है, उन कंपनीज की तो यहाँ पर चांदी हो जाएगी, मींस उनके उनके प्रॉफिट तो बढ़ जाएंगे। क्यों? क्योंकि अपना आयरन ओर की कीमतें उनकी बढ़ जाएंगी, अपने एल्यूमिनियम की यहाँ पर कॉस्टिंग बढ़ जाए, मींस प्राइसेस बढ़ जाएंगे। तो सब चीजों के जब प्राइसेस बढ़ जाएंगे और वो बढ़े हुए प्राइस पर यहां पर सेल कर पाएंगे तो उसका रिजल्ट क्या निकलेगा, इनके प्रॉफिट बढ़ पाएंगे। तो हमेशा जब भी इन्फ्लेशन या जब भी इस तरह का कोई बड़ा इवेंट आता है तो एक चीज हमेशा ध्यान रखनी चाहिए, अक्रॉस द बोर्ड सारी कंपनीज सेम तरीके से पेंट नहीं होती, सब कंपनीज के प्रॉफिट कम नहीं होते, सब कंपनीज के प्रॉफिट यहां पर बढ़ते नहीं है, कुछ कंपनीज के प्रॉफिट कम हो जाते हैं तो कुछ के पास अपॉर्चुनिटी एक्स्ट्रा आ जाती है। जैसे वन मोर एग्जाम्पल, जब इन्फ्लेशन इस तरह से आएगा इस recession की वजह से, स्टैगफ्लेशन की वजह से, तो इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे। इंटरेस्ट रेट बढ़ने से क्या होगा, जिन कंपनीज के पास ज्यादा लोन है, जिन कंपनीज ने ज्यादा लोन लिया हुआ है, उन कंपनीज की यहां पर हालत सबसे ज्यादा खराब हो जाएगी। तो यहां जब हम कुछ बड़े ग्रुप की भी बात करते हैं, जिन बड़े ग्रुप में बहुत सारे पैसे लोगों के बन रहे हैं, और उन बड़े ग्रुप को आप एनालिसिस करके देखना, जो टॉप थर्टी मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनीज हैं जिनमें जरूरत से ज्यादा लोन लिया हुआ है, अगर उनके इंटरेस्ट रेट बढ़ गए तो उन कंपनीज के कोलैप्स होने के चांसेस कितने हो जाएंगे। अब चाहे वो बड़ी कंपनी हो छोटी कंपनी हो, लेकिन बड़ी कंपनीज में ज्यादा लोगों के पैसे लगे होते हैं, छोटी कंपनीज में कम लोगों के पैसे लगे होते हैं, बड़ी कंपनीज में ज्यादा पैसे लगे होते हैं, छोटी कंपनीज में कम पैसे लगे होते हैं। कम लोगों के कम पैसे और ज्यादा लोगों के ज्यादा पैसे, बड़ी छोटी का ये थोड़ा सा फर्क होता है। तो उन कंपनीज के ऊपर फर्क पड़ेगा, लेकिन इसका बेनिफिट कौन लेगा? इसका बेनिफिट लेगा वो कंपनीज जिनके पास लोन ही नहीं है। क्यों? क्योंकि बिजनेस तो उतना ही है। अगर सपोज टेन कंपनीज हैं, टेन कंपनीज में से थ्री कंपनीज के ऊपर बहुत ज्यादा लोन है और वे लोन की वजह से, इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से नेट प्रॉफिटेबिलिटी कम हो जाती है और वो कोलैप्स हो जाती हैं, तो इन तीन कंपनीज का जो बिजनेस है किसको मिलेगा? जो उसी सेगमेंट की बाकी सेवन कंपनीज है उनको मिलेगा। तो यहां इस बात का ध्यान रखने की जरूरत है, यहां बिजनेस कम नहीं होता, एक कंपनी से दूसरी कंपनी की तरफ सिर्फ शिफ्ट होता है। तो जब भी इस तरह की बातें हों तो थोड़ा सा अपनी समझदारी यहां पर दिखानी है, अपने आप को स्मार्ट बनाना है, समझदार बनाना है, इंटेलिजेंट बनाना है, वाइज बनाना है और स्टॉक मार्केट को स्टॉक मार्केट के हिसाब से लेकर चलना है। कल की जो वीडियो आएगी वो आएगी कि ये आ, recession आएगा भी या नहीं आएगा, और अगर नहीं आएगा तो क्यों नहीं आएगा, इसके ऊपर कल वीडियो बनेगी। लेकिन अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों से शेयर कर लें, लाइक कर लें, कमेंट कर लें। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक मजे करो। Thank you so much, have a nice day.